हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में 1000 स्क्वायर फीट में बने घर के डिज़ाइन के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं। अभी हम इस घर के अंदर चलेंगे और एक एक चीज़ को हम बताएंगे कि कौन सी चीज़ किस साइज़ में बनाई गई है और कोई भी चीज़ अगर बनाई है तो उसको बनाने में क्या इस्तेमाल किया गया है। सो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना है। अगर आप भी अपने घर बनाना चाह रहे हैं और कोई भी प्लानिंग आपको चाहिए तो इस वीडियो से काफ़ी आपको मदद मिलने वाली है। सबसे पहले मैं इस घर के फ्रंट की बात करूं तो 26 फीट में ये फ्रंट बनाया गया है। अभी अगर ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे एक अलग से रूम बनाया गया है, तो उसमें भी हम अंदर चलेंगे ज़रूर। तो 26 फीट का इसका फ्रंट है। अगर आपको इस तरह का फ्रंट बनाना है तो आप एक आइडिया ले सकते हैं। जैसे ही हम एंटर करते हैं तो सबसे पहले हमें मिलेगा हमारा मेन गेट। ये मेन गेट की जो चौड़ाई है वो 10 फीट में दिया गया है। अब इसको बनाने के लिए जो इस्तेमाल किया है आप देख पाएंगे हमारे जो माइल्ड स्टील के होल पाइप होते हैं उसी का इस्तेमाल किया गया है। इस तरह के जो, जो हमारे गेट होते हैं वो ज़्यादा हैवी वेट के नहीं होते हैं, लाइट वेट रहता है। और कंपैरिजन में करें तो कॉस्ट की तो और जो अदर हमारे गेट होते हैं जैसे कि एसएस के, उससे कंपैरिजन में हमारी जो कॉस्ट आती है वो भी कम आती है। यहाँ जैसे ही हम एंटर करते हैं तो सबसे पहले हमें मिलने वाला है हमारी कार पार्किंग के लिए एरिया। अगर यहाँ पे मैं इस कार पार्किंग की जो डायमेंशन दी गई है, हमारा पोर्च वगैरह जो आप कह सकते हैं, तो ये यहाँ पे साढ़े ग्यारह बाई चौदह फीट की लंबाई में बनाया गया है। इस, इस साइज़ में आपकी कोई भी गाड़ी आ सकती है जो नॉर्मली देखा जाए तो काफ़ी आसानी से पार्क हो जाएगी और आपको एलिजिबल रहेगा सारी चीज़ के लिए। और साथ ही हम बात करें तो यहाँ पे जो टाइल्स लगाई गई हैं वो नॉन स्लीपिंग टाइल्स लगाई गई हैं। अगर आपका भी कोई इस तरह का एरिया होता है तो आप इस तरह की टाइल्स लगाएं जिससे कि फिसलन वगैरह ना हो। यहाँ आपको साइड में एक ऑफसेट मिल जाएगा। अगर हम बात करें तो यहाँ पे अपनी टू व्हीलर ईजिली पार्क कर सकते हैं। हम जैसे आगे बढ़ते हैं तो आपको घर के राइट साइड में भी आपको एक ऑफसेट मिलेगा जो कहीं ना कहीं हमारे नेचुरल सनलाइट के वगैरह के लिए दिया जाता है और सेफ रहता है बराबर वाले घर से। तो हम जैसे ही क्या करेंगे, ये हमारा हो गया जो मैंने आपको बोला ऑफसेट और हमारा कार पार्किंग का एरिया। यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जो आप ये कार पार्किंग के एरिया के जो बेस देख रहे हैं, फ्लोर देख रहे हैं, ये रोड से दो फीट है, लेकिन इस फ्लोर से भी कार पार्किंग के लेवल से भी दो फीट और ऊपर इस घर का फ्लोरिंग लेवल दिया गया है, जो कि हमारे रूम की फ्लोरिंग घर रही होगी। तो प्लिंथ बीम हमें इससे भी थोड़ी दो फीट उठा के दिया, जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो स्टेप हमारे तीन स्टेप आपको मिल जाएंगे जब जाके हम अपने घर के मेन फ्लोरिंग पे फ्लोर लेवल पे पहुँचेंगे। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो रोड से ये अराउंड चार से साढ़े चार फीट पे है। तो हम यहाँ अगर बात करें तो सबसे पहले आपको जो स्टेयर केस है यहाँ आपको मिल जाएगा वाइट मार्बल। और अभी हम ऊपर चलेंगे थोड़ा बाद में, ऊपर भी एक रूम बनाया गया है जिसमें एक रेंट के लिए वो बनाया गया है, किस तरीके से प्लानिंग की है, जिसमें टॉयलेट, किचन और रूम में और भी चीज़ें किस तरीके से प्लान किया है वो हम बात करेंगे बाद में जब उसके ऊपर हम चलेंगे। तो यहाँ सबसे पहले जैसे हम घर के एंटर करते हैं तो यहाँ आपको सबसे पहले मिल जाएगा एक जो उसका आउटर डोर है, ये लोहे का बना हुआ है जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं।
और जो हमारा दूसरा है वो हमारा लकड़ी का बना हुआ है, वुडन का। तो लोहे का गेट और साथ ही हमारा जो लकड़ी इस्तेमाल की गई है बनाने के लिए वो हमारी सागवान की लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है। लकड़ी की क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहती है। ऊपर वेंटिलेटर के लिए आपको एक विंडो के फॉर्म में दिया गया है। तो इस तरीके से भी आप अपने घर का मेन गेट डिज़ाइन कर सकते हैं, जो आप देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहता है। सागवान की लकड़ी काफ़ी ठीक रहती है हमारी कोई भी लकड़ी के काम के लिए, चाहे वो डोर है विंडो है, शाइनिंग भी अच्छी मिल जाती है। यहाँ आपको सबसे पहले हमें मिल जाएगा लिविंग एरिया या लॉबी आप बोल सकते हैं, जिसमें हमने टाइल्स का इस्तेमाल किया है। और अगर मैं इसकी साइज़ की बात करूँ तो करीब आपको जो साइज़ मिलेगा वो दस बाई सोलह फिट का है। आपको सामने वॉल पे एक हमारी जो अलमीरा टाइप की अलमारी होती है वो काफ़ी अच्छे लुक में और डिज़ाइन में बनाई गई है। वैसे तो इस तरह की अलमारी बनाने में थोड़ा समय लगता है। और सामने आपको विंडो मिल जाएगी जो वहाँ पे हमारा वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो मैंने आपको उसका साइज़ बता दिया और साथ ही आपको यहाँ पे जो फ्लोरिंग में देखने को मिल रहा है वो टाइल्स हैं। सामने आप देख पा रहे हैं मंदिर, जो मंदिर का हमारा साइज़ रखा गया है ये हमारा पाँच बाय पाँच में दिया हुआ है। तो ये आप यहाँ पे इस तरीके से आप अपना घर का मंदिर का अगर कोई सोच रहे हैं तो बना सकते हैं। सामने आपको एक चौकी मिल जाएगी जहाँ पे हम अपनी कोई मूर्ति वगैरह रख सकते हैं। और इसका अगर हम बात करें एंट्रिंग की तो आर्च में बनाया गया है। अगर मैं लॉबी की जो भी हमारी फॉल सीलिंग का डिज़ाइन की बात करें तो एक सिंपल लुक हमें यहाँ दिया गया है, जो कहीं ना कहीं ना ज़्यादा टिपिकल है और ईजिली आप यहाँ बना सकते हैं। तो ये हो गया हमारा फॉल सीलिंग। फॉल सीलिंग के बाद आप यहाँ देख पाएंगे हर हर जगह यहाँ फ्लोरिंग फ्लोर फॉल सीलिंग प्लान की गई है पूरे लॉबी में। और काफ़ी बेहद लुक रहता है जब हम अपने घर में कोई भी आते हैं तो कहीं ना कहीं या तो हम लिविंग एरिया में बैठाते हैं गेस्ट को या फिर हमारे कोई ड्राइंग एरिया में, तो एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता है जब हम फॉल सीलिंग वहाँ देते हैं और देनी भी चाहिए। जैसे हम एंटर करते हैं तो ये हमारा पहला बेडरूम है, जैसे आप यहाँ देखेंगे। और इस बेडरूम की हम साइज़ की बात करें तो बारह बाय बारह में ये बनाया गया है। यहाँ पे भी टाइल्स का ही इस्तेमाल किया गया है। सामने आपको मिल जाएंगे विंडो, जो कि काफ़ी हमारी जो नेचुरल सनलाइट है वो ईजिली आ पाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि विंडो का साइज़ भी काफ़ी बड़ा है। यहाँ वॉल पे जो लाइट लाइट कलर किया गया है, थोड़ा लाइट है थोड़ा हमारा डार्क है, वो कॉम्बिनेशन भी काफ़ी अच्छा लग रहा है अलग अलग वॉल पे, तो आप भी अपने घर में दे सकते हैं। सीलिंग की बात करें तो यहाँ पे एक सिंपल पीओपी के डिज़ाइन के फॉर्म में सीलिंग कवर की गई है, जो कहीं ना कहीं देखा जाए तो ठीक लग रही है, इसीलिए इसको थोड़ा बहुत एक अच्छे लुक में बनाया गया है। तो आप इस तरीके से एक आइडिया ले सकते हैं अगर आप चाह रहे हैं। नेचुरल सनलाइट का काफ़ी ध्यान रखा गया है, वेंटिलेटर का काफ़ी ध्यान रखा गया है घरों में। यहाँ पे नेचुरली क्या है, अभी मौसम जो रहा है थोड़ा बारिश का हो रहा है तो इसलिए थोड़ी बहुत लाइटिंग की प्रॉब्लम है, अभी फिनिशिंग वर्क नहीं हुआ है। यहाँ आपको जो देखने को मिल रही है वो कॉमन टॉयलेट है, यहाँ पे छः बाई छः की टॉयलेट दी गई है। सामने हम चलेंगे दूसरे बेडरूम में, तो यहाँ भी आपको जो मिलने वाली है टाइल्स फ्लोरिंग में मिलेगी, दो बाई दो की टाइल्स का इस्तेमाल किया गया है। कलरिंग आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी अच्छा कलर रहता है, लाइट कलर रहता है और गंदगी में भी इतना नहीं रहता है। कॉम्बिनेशन भी हमारा वॉल के हिसाब से मिल रहा है। सामने आप जो देख रहे हैं राइट हैंड में वार्डरूम बनाया गया है और आपको एक मिल जाएगी विंडो। इस इस रूम में अटैच में टॉयलेट भी दी गई है, टॉयलेट बाथरूम जो साइड में आप देख पा रहे हैं।
लाइटिंग की प्रॉब्लम क्या है, अभी जो लाइट अभी आने रखी है और साथ ही पूरा फिनिशिंग का वर्क नहीं हुआ है, इसलिए थोड़ा आपको दिख रहा है। ये हमारी जो बाथरूम है, ये यहाँ पे बाथरूम दी गई है जो इस रूम के साथ अटैचमेंट रहेगी। अब जैसे हम अगर इससे बाहर आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले मैं अगर हम बात करूँ तो किचन, किचन का साइज़ की अगर मैं आपको बताऊँ तो सात फीट चौड़ा है और दस फीट इसके लंबाई है। एंट्रिंग की बात करूँ तो आर्च के फॉर्म में ही इसकी एंट्री है और सामने आप देख पा रहे हैं वॉल पे और कलरिंग काफ़ी हमारी डार्क फॉर्म में दी गई है और काफ़ी एक अच्छा लुक मिल रहा है। और यहाँ पे जो आपको प्लेटफॉर्म पे जो स्लिप है वो डला हुआ ग्रेनाइट का है और साथ ही आपको एक सिंक मिल जाता है, सामने आपको विंडो मिल जाती है, वेंटिलेटर का कोई प्रॉब्लम नहीं है, एग्जॉस्टिव फैन के लिए ऊपर जगह मिल जाती है। और अगर उनकी सीलिंग की बात करें तो सेम यहाँ पे हमारे पीओपी के डिज़ाइन के ही मदद से सीलिंग तैयार की गई है। तो यहाँ पे सामने आपको एक गेट भी मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ तो पीछे भी ऑफ साइड दिया हुआ है, बराबर में किसी और का घर है पर यहाँ पे ऑफ साइड पीछे दिया गया है दो फीट का। तो यहाँ पे आपको काफ़ी मदद मिल जाती है दूसरे घर से कवरिंग के लिए और नेचुरल सनलाइट के लिए। और यहाँ पे आप अपना वॉक वगैरह भी कर सकते हैं, कुछ चीज़ रख भी सकते हैं। तो यहाँ जैसे ही हमारा ये तो हो गया जो मैंने आपको बोला ग्राउंड का, ग्राउंड का कंप्लीट हो चुका है जितना भी था। अब हम चलने वाले हैं ऊपर। तो जैसे मैंने पहले बोला, अगर मैं इसकी सीढ़ी की चौड़ाई की बात करूँ तो तीन फीट की विथ है इसकी, जो हर एक स्टेप की है। तो और लगाया गया यहाँ पे मार्बल, तो मार्बल भी आप अपने स्टेयर केस पे लगा सकते हैं, बहुत से लोग ग्रेनाइट लगाते हैं, तो जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। अब सामने आपको जो मिलने वाला है, जैसे मैंने बोला कि यहाँ पे एक रूम बनाया गया है जिसमें टॉयलेट बाथरूम किचन अटैच है, ये रेंट पे उठाने के लिए बनाया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर मैं इसकी बात करूँ तो बारह बाय बारह का ही ये रूम बनाया गया है। और सामने आपको यहाँ दिख रहा है, यहाँ पे एक छोटी सी ओपन किचन भी दी गई है, जो कि सिर्फ एक रेंट के लिए एक सिंगल पर्सन जो रहता है, चाहे वो जॉब वाला हो सकता है, वो ईज़िली इस्तेमाल कर सकता है। यहाँ पे अगर आप टॉयलेट की बात करेंगे तो एक टॉयलेट भी अटैच दी गई है और साथ में आपको यहाँ पे विंडो भी मिल जाएंगे। और इसकी सीलिंग की बात करूँ तो फॉल सीलिंग जो सीलिंग में की गई है उसी से इसको कंप्लीट किया गया है। इस घर को बनाने में जो भी लकड़ी वगैरह का इस्तेमाल किया गया है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी और टाइल्स वगैरह जो भी यूज़ की वो भी एक अच्छी ब्रांड की इस्तेमाल की गई हैं, जिससे कहीं ना कहीं देखा जाए तो एक अच्छा लुक और शाइनिंग भी बरकरार रहेगी हमेशा ज़्यादा लंबे समय तक। अगर मैं यहाँ बात करूँ इस घर की जो कॉस्ट आई है तो इस घर को बनाने के लिए और ऊपर टेरिस का भी इंक्लूड करें जो रूम दिया गया है तो 20 लाख रुपए आ गई है। और अगर इसमें जो भी फिनिशिंग रहने वाली है वो सब इंक्लूड करके है, क्योंकि वो पहले ही ले ली गई है। तो इससे आपको काफ़ी आइडिया मिल गया होगा कि किस तरीके से हमारा एक बजट आ जाता है घर को बनाने के लिए। यहाँ ऊपर देखें तो रेलिंग आपको मिल जाएगी। और दोस्तों अगर मैं आपको बात करूँ तो इसी तरह के हमारे इस चैनल पे वॉक थ्रू ऑलरेडी पहले डले हुए हैं। चैनल को SUBSCRIBE कर लेना और बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि घर की और भी नई वीडियो हम डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। Thank you for watching video. मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।